अलीगर्ण मुस्लिम विशे विद्याले के अलपसंख्यक दरजे पर सुप्रीम कोट का फैसला आ गया है जस्टिस डिवाई चेंदर्चूर के कारेकाल का आज आखरी दिन है आज उन्होंने इस केस में एम फैसला सुनाया उन्होंने खुद फैसला पढ़ा जिसके मुताबिक अलीगर्ण मुस्लिम युनिवस्टि का अलपसंख्यक दरजा फिलहाल बर करा रहेगा वहीं इस केस पर आगे सुप्रीम कोट की दूसरी बैंट सुनवाई करेगी इसका मतलब यह है कि अभी सुप्रीम कोट ने फाइनल नहीं किया है कि AMU अलपसंख्यक संस्थान है या नहीं केस में 4-3 बहुमस से फैसला लिया गया है जस्टिस सूरिकान, जस्टिस दिपांकर दत्ता और जस्टिस SC शर्मा ने असहमती जताई बाकि 4 सहमत हैं जिसमें चीफ जस्टिस के अलावा नयाय मोटी संजीव खन्ना जस्टिस से जे बी पारदी वाला मनोज मिश्ट्रा शामिल है सुप्रिम कोर्ट ने केस में अजीज बाशा फैसले को पलट दिया वहीं केस में जो भी फैसला आए उसका असर जामिया मीलिया इसलामिया यूनिवरस्टी पर भी पड़ेगा फैसला आते ही 60 साल से चल रहा विवाद भी थम गया क्योंकि यूनिवरस्टी के अलपसंक्यक दरजे पर साल 1968 से ही विवाद चल रहा है आज तक कई सुनवाईयां हो चुकी है फैसला पड़ते हुए सेजे आई चंदचूर ने कहा कि किसी सेक्शनिक संस्थान को केवल इसलिए अलपसंक्यक दरजा देने से इनकार नहीं किया जा सकता है कि इसकी स्थापना संसदी एक आनून द्वारा की गई है ऐसी स्थापना से जोड़े विविन्यकार को और अन्य पहलूँ को दियान में रखा जाना चाहिए कोई भी धानमिक समुदाय किसी भी संस्था की स्थापना कर सकता है लेकिन उसका संचालन नहीं कर सकता संविधान के अनूछेत तीस एक दहते किसी संस्था को अलपसंक्यक का दरजा देने के लिए मान दंड क्या है सुप्रीम कोट अच्छे से जानता है अगर इसके प्रावधानों को संविधान लागू होने से पहले स्थापित संस्थाओं पर लागू किया जाएगा और संविधान लागू होने के बाद संस्थाओं पर लागू नहीं किया जाएगा तो अनूछेत तीस कमजोर हो जाएगा कि अलिगर्ग बुस्लीम धुर्स्ती वा डिटमों डिटेज। भीनोरी आप के लिए कर दो डिधिया मृनुरी कि अलिटमा हैं और वगों जापया। कर दिख भाले में नियुक्त परी झाल टुक्राइ तो तो एक जाले पेली नियुक्त कर गूद फिल्ग कर गाया है। तो भाजिए मेंट कर दो एक एक। बज़ने सब्सक्राइब है amd there will be criteria thing also about the 시 the main issue is whether it was established by minority or it has been administered by minority if it is established by minority then the matter ends obviously in this process the court will examine whether it has been जोन अ मेन मेन फ्याथ के का एला का caves दो गधिश लुड थे कि अरिछ सानosit इंट इस्टाब जिए जैजeden मैं लुड की। लुड करो चेजिन जुड कि बारी स्ट्वुड का उस फिर फ़ कुर्ट व से चुनुरी बहाद से चेफिश जुज अOME देखिज लिवेधन है कि टौट एक भी तूझ हैunnoli Walk terme फीडिने कर्वीळ आसीज़-बाश्यासित्कों Μ तूं सઅडरीथ जियान टीछूमृट संथ्यूर wine इसे ईङाग Тरफ ईक्राइछीज़ श्यूरिटीन करतों तीजिए Constitutional Test under Article 30. That test basically includes everything in terms of how the institution was established, its history, the community which was involved and various other aspects. The actual issue of whether AMU is a minority institution will be determined by a smaller bench but given the nature of the test which has been espoused by the majority today, it is quite likely that AMU as an institution as it exists is going to meet all those requirements which have been laid down in the test by the court आज सुप्रीम कोट की साज जजस की खंटपीट ने एक डिसीजन दिया है जिसमें में दी दो इशूस थे एक की जो 1964 का डिसीजन था सुप्रीम कोट का 67 का जो सुप्रीम कोट का डिसीजन था अजीज बाशा में जिसमें एम्यू को non-minority institution करार गया था वो judgment गलत है और उसे expressly by a majority of four judges today वो overrule कर दिया गया है और institution को minority institution होने के लिए हमारे article 30 हमारे समविदान के article 30 के अंदर क्या test है वो test भी laid down कर दिया गया है और क्या एम्यू actually minority institution है उसके लिए एक छोटी judges की खंट पीट अब यह इसू डिसाइड करेगी लेकिन जिस तरह का test दिया गया है वो बहुत expensive test है ब्रॉड टेस्ट है तो चांसे काफी हाई है कि जो अलिगर्ण Muslim University है वो इस test को meet करेगी जब भी वह बैस होगी बट वह ऑफिसली डिसीजन सब्सेक्वाइब सब्सक्राइब कर रही थी हाई कोट ने अलिगर्ण Muslim University को अल्पसंके खसंस्तान का अधरजा देने से इंकार किया था साल 2019 में केस साथ जजो की पीट को सौब दिया गया जिसका नेत्रत्व Chief Justice जिवाई चंद्र चूड कर रहे थे इस पीट ने उच्छे तीस के प्रावधानों को ध्यान में रखकर केस की सुनवाई की और फैसला सुरक्षित रखा आठ दिन लगातार सुनवाई के बाद आज फैसला सुनाए गया इससे पहले साल 1968 में एस अजीज पाशा बनाम भारस संग केस में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाए था उस समय यूनिवस्टी को केंद्री विश्यवीद्याले बताया गया था 1981 में अलीगर मुस्लिम यूनिवस्टी एक्ट 1920 में संशोधन किया गया और इसका अलपसंक्यक दर्जा बहाल किया गया इस बहाली को इलाबाद हाई कोर्ट में चालेंज किया गया और मामला कोर्ट पहुचा अपने आसपास की खबरों के लिए सबस्क्राइब करें रॉयल बुलिटिन और इस वीडियो पर कॉमेंट के जरीए अपनी राय देना ना भूले